C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये अध्याय छह है, वर्ग और वर्गमूल। छह दशमलव पाँच दशमलव तीन, अभाज्य गुणन खंडन के द्वारा वर्गमूल ज्ञात करना। निम्न संख्याओं एवं अनेक वर्गों को अभाज्य गुणन खंडन के रूप में लिखिए। यहाँ पर एक सारणी बनी है। सारणी में दो स्तंभ हैं। पहला, एक संख्या का अभाज्य गुणन खंडन। दूसरा, इसके वर्ग का अभाज्य गुणन खंडन। पंक्ति एक, छह बराबर है दो गुणा तीन। छत्तीस बराबर है दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। पंक्ति दो, आठ बराबर है दो गुणा दो गुणा दो, चौसठ बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो। पंक्ति तीन, बारह बराबर है दो गुणा दो गुणा तीन, एक सौ चवालीस बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। पंक्ति चार, पंद्रह बराबर है तीन गुणा पाँच, दो सौ पच्चीस बराबर है तीन गुणा तीन गुणा पाँच गुणा पाँच। छह के अभाज्य गुणनखंड में दो कितनी बार आता है? एक बार। छत्तीस के अभाज्य गुणनखंडन में दो कितनी बार आता है? दो बार। इसी तरह छह और छत्तीस में तीन बार तथा आठ और चौसठ इत्यादि में दो कितनी बार है? यहाँ पर एक सारणी बनी है। सारणी में खड़ी रेखा के बाईं ओर दो लिखा है, दाईं ओर 324, इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर एक सौ बासठ, इसके बाद बाईं ओर तीन, दाईं ओर इक्यासी, बाईं ओर तीन, दाईं ओर सत्ताईस, बाईं ओर तीन, दाईं ओर नौ, बाईं ओर कुछ नहीं, दाईं ओर तीन। पृष्ठ संख्या 108। आप पाएंगे कि किसी संख्या के वर्ग के अभाज्य गुणनखंडों की संख्या उस संख्या के अभाज्य गुणनखंडों की संख्या की दुगुना होती है। आइए हम एक ही दी गई वर्ग संख्या 324 का वर्गमूल ज्ञात करते हैं।
हम जानते हैं कि 324 का अभाज्य गुणनखंडन 324 बराबर है दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन। अभाज्य गुणनखंड के युग्म बनाने पर हम प्राप्त करते हैं 324 बराबर है दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा तीन गुणा तीन के नीचे रेखा गुणा तीन गुणा तीन के नीचे रेखा बराबर है दो वर्ग गुणा तीन वर्ग गुणा तीन वर्ग बराबर है कोष्ठक में दो गुणा तीन गुणा तीन का वर्ग। अतः 324 का वर्गमूल बराबर है दो गुणा तीन गुणा तीन बराबर है अट्ठारह। बाईं ओर एक सारणी बनी है। खड़ी रेखा के बाईं ओर दो लिखा है, दाईं ओर दो सौ छप्पन, बाईं ओर दो, दाईं ओर 128, इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर चौंसठ, इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर बत्तीस, इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर सोलह, इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर आठ, इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर चार, इसके बाद बाईं ओर कुछ नहीं, दाईं ओर दो। इसी तरह क्या आप दो सौ छप्पन का वर्गमूल ज्ञात कर सकते हैं? दो सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड है दो सौ छप्पन बराबर है दो गुणा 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 दो। अभाज्य गुणनखंड में युग्म बनाने से हम पाते हैं दो सौ छप्पन बराबर है दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा बराबर है कोष्ठक में दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो का वर्ग। अतः दो सौ छप्पन का वर्गमूल बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो बराबर है सोलह। क्या अड़तालीस एक पूर्ण वर्ग संख्या है? हम जानते हैं अड़तालीस बराबर है दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा तीन। यहाँ सारे गुणनखंड युग्म में नहीं है, अतः 48 एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। कल्पना कीजिए कि हम 48 के सबसे छोटे गुणज ज्ञात करना चाहते हैं, जो कि एक पूर्ण वर्ग संख्या हो।
इसे कैसे करेंगे? 48 के अभाज्य गुणनखंड के युग्म बनाने पर हम समझते हैं कि केवल तीन एक संख्या है जो युग्म में नहीं बन पाती है, अतः हमें युग्म को पूरा करने में तीन से गुणा करने की आवश्यकता है। अतः 48 गुणा तीन बराबर है 144 एक पूर्ण वर्ग है। क्या आप कह सकते हैं कि 48 को किस संख्या से भाग दें कि पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो? गुणज तीन युग्म में नहीं है, अतः हम 48 को यदि तीन से भाग दें तो हम 48 भाग तीन बराबर है 16 बराबर है दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा प्राप्त करेंगे और यह संख्या पूर्ण वर्ग भी है। उदाहरण चार, चौसठ सौ का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। हल, लिखिए चौसठ सौ बराबर है दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा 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 पाँच गुणा पाँच के नीचे रेखा। अतः चौसठ सौ का वर्गमूल बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा पाँच बराबर है अस्सी। बाईं ओर एक सारणी बनी है। इसमें खड़ी रेखा के बाईं ओर दो लिखा है, दाईं ओर चौसठ सौ। इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर बत्तीस सौ। इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर सोलह सौ। इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर आठ सौ। इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर चार सौ। इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर दो सौ। इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर सौ। इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर पचास। इसके बाद बाईं ओर पाँच, दाईं ओर पच्चीस। इसके बाद बाईं ओर कुछ नहीं, दाईं ओर पाँच। उदाहरण पाँच, क्या नब्बे एक पूर्ण वर्ग है? हल, हम नब्बे बराबर है दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच रखते हैं। अभाज्य गुणनखंड में दो और पाँच युग्म में नहीं है, अतः नब्बे एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, जिसे यथार्थ रूप में हम इस प्रकार भी देख सकते हैं क्योंकि इसमें केवल एक शून्य है।
दाईं ओर एक सारणी बनी है। खड़ी रेखा के बाईं ओर दो लिखा है, दाईं ओर नब्बे, इसके बाद बाईं ओर तीन, दाईं ओर पैंतालीस, इसके बाद बाईं ओर तीन, दाईं ओर पंद्रह, इसके बाद बाईं ओर कुछ नहीं, दाईं ओर पाँच। उदाहरण छः, क्या दो हज़ार तीन सौ बावन एक पूर्ण वर्ग संख्या है? यदि नहीं तो दो हज़ार तीन सौ बावन का सबसे छोटा गुणज प्राप्त कीजिए जो कि पूर्ण वर्ग संख्या हो तथा नई संख्या का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। बाईं ओर एक सारणी बनी है। खड़ी रेखा के बाईं ओर दो लिखा है, दाईं ओर दो हज़ार तीन सौ बावन, इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर एक हज़ार एक सौ छिहत्तर, इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर पाँच सौ अट्ठासी, इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर दो सौ चौरानवे, इसके बाद बाईं ओर तीन, दाईं ओर एक सौ सैंतालीस, इसके बाद बाईं ओर सात, दाईं ओर उनचास, इसके बाद बाईं ओर रिक्त स्थान, दाईं ओर सात। पृष्ठ संख्या 109। हल, हम जानते हैं कि दो हज़ार तीन सौ बावन बराबर है दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा तीन गुणा सात गुणा सात के नीचे रेखा। अभाज्य गुणनखंड के अनुसार तीन के युग्म नहीं है, अतः दो हज़ार तीन सौ बावन एक पूर्ण वर्ग नहीं है। यदि तीन का एक जोड़ा बनाते हैं तब संख्या पूर्ण वर्ग हो जाएगी। अतः दो हज़ार तीन सौ बावन को तीन से गुणा करने पर हम पाएंगे दो हज़ार तीन सौ बावन गुणा तीन बराबर है दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा तीन गुणा तीन के नीचे रेखा गुणा सात गुणा सात के नीचे रेखा। अब प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड युग्म में है, अतः दो हज़ार तीन सौ बावन गुणा तीन बराबर है सात हज़ार छप्पन एक पूर्ण वर्ग संख्या है और दो हज़ार तीन सौ बावन का सबसे छोटा गुणज सात हज़ार छप्पन है, जो एक पूर्ण वर्ग संख्या है और सात हज़ार छप्पन का वर्गमूल बराबर है दो गुणा दो गुणा तीन गुणा सात बराबर है चौरासी।
उदाहरण सात, सबसे छोटी संख्या प्राप्त कीजिए जिसे 9408 से भाग देने पर भागफल एक पूर्ण वर्ग संख्या हो जाए, उस भागफल का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। हल 9408 बराबर है दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा तीन गुणा सात गुणा सात के नीचे रेखा। यदि हम 9408 को तीन से भाग देते हैं तब 9408 भाग तीन बराबर है 3136 बराबर है दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा सात गुणा सात के नीचे रेखा, जो कि एक पूर्ण वर्ग संख्या है। क्यों? अतः सबसे छोटी वांछित संख्या तीन है और 3136 का वर्गमूल बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा सात बराबर है छप्पन। उदाहरण आठ, सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जो प्रत्येक संख्या छह, नौ और पंद्रह से विभाजित हो जाए। हल, इसे दो चरण में हल कर सकते हैं। सबसे पहले छोटे उभयनिष्ठ गुणज को ज्ञात कीजिए और तब उसके बाद आवश्यक वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए। वह सबसे छोटी संख्या जिसमें 6, 9 और 15 का भाग जाएगा, इनकी ल स है। 6, 9 और 15 का ल स है दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच बराबर है नब्बे। नब्बे का अभाज्य गुणनखंडन नब्बे बराबर है दो गुणा तीन गुणा तीन के नीचे रेखा गुणा पाँच है। हम समझते हैं कि अभाज्य गुणनखंड दो और पाँच के युग्म नहीं है, अतः नब्बे एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त करने के लिए नब्बे के प्रत्येक गुणनखंड युग्म में होने चाहिए, अतः हमें दो और पाँच का जोड़ा बनाने की आवश्यकता होगी। इसलिए नब्बे को दो गुणा पाँच अर्थात दस से गुणा करना चाहिए। अतः वह वर्ग संख्या नब्बे गुणा दस बराबर है नौ सौ।
यहाँ पर एक सारणी बनी है। सारणी में खड़ी रेखा के बाईं ओर दो लिखा है, दाईं ओर छह, नौ और पंद्रह। इसके बाद बाईं ओर तीन, दाईं ओर तीन, नौ और पंद्रह। इसके बाद बाईं ओर तीन, दाईं ओर एक, तीन और पाँच। इसके बाद बाईं ओर पाँच, दाईं ओर एक एक और पाँच। इसके बाद बाईं ओर कुछ नहीं, दाईं ओर एक एक और एक। प्रश्नावली छह दशमलव तीन, एक। निम्नलिखित संख्याओं के वर्गमूल ज्ञात करने में इकाई अंक की क्या संभावना है? एक नौ हज़ार आठ सौ एक, दो निन्यानवे हज़ार आठ सौ छप्पन, तीन नौ लाख अट्ठानवे हज़ार एक, चार पैंसठ करोड़ छिहत्तर लाख छियासठ हज़ार पच्चीस। दो बिना गणना किए वह संख्या बताएँ जो वास्तव में पूर्ण वर्ग नहीं है। एक एक सौ तिरपन, दो दो सौ सत्तावन, तीन चार सौ आठ, चार चार सौ इकतालीस, तीन। बार बार घटाने की विधि से सौ और एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। चार, अभाज्य गुणनखंड विधि से निम्न संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। एक, सात सौ उनतीस, दो, चार सौ, तीन, एक हज़ार सात सौ चौंसठ, चार चार हज़ार छियानवे, पाँच, सात हज़ार सात सौ चवालीस, छः, नौ हज़ार छः सौ चार, सात, पाँच हज़ार नौ सौ उनतीस, आठ, नौ हज़ार दो सौ सोलह, नौ, पाँच सौ उनतीस, दस, आठ हज़ार एक सौ। पृष्ठ संख्या एक सौ दस, पाँच। निम्नलिखित संख्याओं में प्रत्येक के लिए वह सबसे छोटी पूर्ण संख्या ज्ञात कीजिए, जिससे इस संख्या को गुणा करने पर यह एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। इस पूर्ण वर्ग संख्या का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए।
एक दो सौ बावन, दो एक सौ अस्सी, तीन एक हज़ार आठ, चार दो हज़ार अट्ठाईस, पाँच एक हज़ार चार सौ अट्ठावन, छः सात सौ अड़सठ। छः निम्नलिखित संख्याओं में प्रत्येक के लिए वह सबसे छोटी पूर्ण संख्या ज्ञात कीजिए, जिससे इस संख्या को भाग देने पर वह एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। इस तरह ज्ञात की गई संख्या का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए। एक दो सौ बावन, दो दो हज़ार नौ सौ पच्चीस, तीन तीन सौ छियानवे, चार दो हज़ार छह सौ पैंतालीस, पाँच दो हज़ार आठ सौ, छः एक हज़ार छह सौ बीस। सात एक विद्यालय में कक्षा आठ के सभी विद्यार्थियों ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष में 2401 रुपये दान में दिए। प्रत्येक विद्यार्थी ने उतने ही रुपए दान में दिए जितने कक्षा में विद्यार्थी थे। कक्षा के विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। आठ, एक बाग में 2025 पौधे इस प्रकार लगाए जाने हैं कि प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पौधे हों जितनी पंक्तियों की संख्या हो। पंक्तियों की संख्या और प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या ज्ञात कीजिए। नौ, वह सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जो चार, नौ और दस प्रत्येक से विभाजित हो जाए। दस, वह सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जो प्रत्येक आठ, पंद्रह और बीस से विभाजित हो जाए। छह दशमलव पाँच दशमलव चार भागफल विधि से वर्गमूल ज्ञात करना। जब संख्याएँ बड़ी हों, तब अभाज्य गुणनखंड विधि से वर्गमूल ज्ञात करना लंबा और कठिन होता है। इस समस्या से निकलने के लिए हम दीर्घ विभाजन विधि का प्रयोग करते हैं। इसके लिए हमें वर्गमूल में अंकों की संख्या को ज्ञात करने की आवश्यकता है। निम्नलिखित सारणी को समझिए। इस सारणी में दो स्तंभ हैं, संख्या और वर्ग। वर्ग वाले स्तंभ को दो हिस्सों में विभाजित किया गया है।
पंक्ति एक, दस, सौ, जो तीन अंकों की सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या है। पंक्ति दो, इकतीस, नौ सौ इकसठ, जो तीन अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या है। पंक्ति तीन, बत्तीस, एक हज़ार चौबीस, जो चार अंकों की सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या है। पंक्ति चार, निन्यानवे, नौ हज़ार आठ सौ एक, जो चार अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या है। अतः वर्गमूल में अंकों की संख्या के बारे में हम क्या कह सकते हैं? यदि एक पूर्ण वर्ग संख्या तीन अंकों या चार अंकों की हो, हम कह सकते हैं कि यदि एक पूर्ण वर्ग संख्या तीन अंकों की या चार अंकों की है, तब इसका वर्गमूल दो अंकों का होगा। क्या आप हमें पाँच या छह अंकों वाली संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या बता सकते हैं? सबसे छोटी तीन अंकों की पूर्ण वर्ग संख्या सौ है, जो कि दस का वर्ग है, और तीन अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या नौ सौ इकसठ है, जो कि इकतीस का वर्ग है। सबसे छोटी चार अंकों की पूर्ण वर्ग संख्या 1024 है, जो 32 का वर्ग है, और सबसे बड़ी चार अंकों की संख्या 9801 है, जो निन्यानवे का वर्ग है। पृष्ठ संख्या 111 सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। क्या हम कह सकते हैं कि पूर्ण वर्ग संख्या में यदि n अंक है तो उसके वर्गमूल में n बटा दो अंक होंगे यदि n सम है या कोष्ठक में n जमा एक बटा दो होंगे यदि n विषम है। निम्न विधि किसी संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या ज्ञात करने में उपयोगी होगी। पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित चरणों पर विचार कीजिए। क्या आप इस संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या का अनुमान लगा सकते हैं? चरण एक, इकाई स्थान से प्रारंभ करते हुए प्रत्येक युग्म पर बार लगाइए। यदि अंकों की संख्या विषम है, तब बाएँ तरफ़ एक अंक पर बार लगाइए। पाँच सौ उनतीस इस प्रकार लिखते हैं, पाँच के ऊपर एक बार, उनतीस के ऊपर एक बार।
चरण दो, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसका वर्ग सबसे बाईं तरफ़ के बार के नीचे लिखी संख्या से कम या बराबर हो। दो वर्ग छोटा है पाँच से, जो कि छोटा है तीन वर्ग से। सबसे बाईं बार के नीचे भाज्य यहाँ पाँच के साथ भाजक और भागफल के रूप में इस संख्या को लीजिए। भाग कीजिए और शेषफल ज्ञात कीजिए। इस स्थिति में एक है। दाईं ओर हमने पाँच सौ उनतीस की संख्या में से सिर्फ़ पाँच को दो से भाग किया, ऊपर दो लिखा और पाँच से चार घटाकर नीचे एक लिख दिया। चरण तीन, अगली बार के नीचे की संख्या को शेषफल के दाएँ लिखिए, अर्थात इस स्थिति में उनतीस है, अतः अगली भाज्य एक सौ उनतीस होगी। इसके बाद हमने एक के साथ उनतीस को लिख दिया और हमें नई संख्या एक सौ उनतीस मिल गई। चरण चार, भाजक को दुगुना कीजिए और इसके दाएँ में खाली स्थान के साथ लिखिए। हमने एक सौ उनतीस के बाईं ओर चार को खाली स्थान के साथ लिख दिया है। चरण पाँच, रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे बड़े संभावित अंक का अनुमान लगाइए, जो कि भागफल में नया अंक होगा और नए भाजक को नए भागफल से गुणा करने पर गुणनफल भाज्य से कम या बराबर होगी। इस स्थिति में बयालीस गुणा दो बराबर है चौरासी। चूँकि तिरतालीस गुणा तीन बराबर है एक सौ उनतीस, अतः शेषफल प्राप्त करने के लिए नया अंक तीन चुनते हैं। इसके बाद हमने चार के साथ तीन लिखा तो हमें तिरतालीस मिल गया। हमने ऊपर दो के साथ तीन लिखा और हमें तेईस मिल गया। एक सौ उनतीस घटा एक सौ उनतीस बराबर है शून्य। चरण तीन, क्योंकि शेषफल शून्य है और दी गई संख्या में कोई अंक शेष नहीं है, अतः पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल बराबर है तेईस।
अब चार हज़ार छियानवे को हल कीजिए। चरण एक, इकाई स्थान से प्रारंभ करते हुए प्रत्येक युग्म के ऊपर बार लगाइए। चालीस के ऊपर एक बार, छियानवे के ऊपर एक बार। चरण दो, एक सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो सबसे बाईं तरफ़ के बार के नीचे लिखी संख्या से कम या बराबर हो। छह वर्ग छोटा है चालीस से, जो कि छोटा है सात वर्ग से। इस संख्या को भाजक और सबसे बाईं तरफ़ बार के नीचे संख्या को भाज्य के रूप में लीजिए। भाग दीजिए और शेषफल इस स्थिति में अर्थात चार ज्ञात कीजिए। दाईं ओर हमने चार हज़ार छियानवे में से सिर्फ़ चालीस संख्या को छह से भाग किया, ऊपर छह लिखा और चालीस से छत्तीस घटाकर नीचे चार लिख दिया। पृष्ठ संख्या 112 चरण तीन। अगली बार के नीचे लिखी संख्या अर्थात छियानवे को शेषफल के दाएँ लिखिए, नया भाज्य चार सौ छियानवे होगा। हमने यहाँ पर ऐसा ही किया है, चार के साथ छियानवे लिखकर हमें नया भाज्य चार सौ छियानवे मिल गया है। चरण चार, भाजक का दुगना कीजिए और दाईं तरफ़ के रिक्त स्थान में लिखिए। ऐसा करने पर हमने चार सौ छियानवे के बाईं ओर बारह लिखा और साथ में एक रिक्त स्थान लिख दिया। चरण पाँच, रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे बड़े संभावित अंक का अनुमान लगाइए। जो अंक भागफल में नया होगा, इस प्रकार नया अंक जब भागफल से गुणा होता है, तब गुणनफल भाज्य से छोटा या बराबर होगा। इस स्थिति में हम समझते हैं कि 124 गुणा चार बराबर है चार सौ छियानवे, अतः भागफल में नया अंक चार है। शेषफल ज्ञात कीजिए। हमने रिक्त स्थान में चार लिखा, चार सौ छियानवे में से चार सौ छियानवे घटा दिया तो हमें शून्य मिला और ऊपर छह के साथ चार लिख दिया तो हमें चौसठ मिला। चरण छह, चूँकि शेषफल शून्य है और कोई बार नहीं है, अतः चार हज़ार छियानवे का वर्गमूल बराबर है चौसठ। संख्या का अनुमान, पूर्ण वर्ग संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या ज्ञात करने के लिए बार का उपयोग करते हैं।
पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल, जिसमें पाँच के ऊपर एक बार है और उनतीस के ऊपर एक बार है, बराबर है तेईस, और चार हज़ार छियानवे का वर्ग, जिसमें चालीस और छियानवे के ऊपर एक एक बार है, बराबर है चौंसठ। इन दोनों संख्याओं पाँच सौ उनतीस और चार हज़ार छियानवे में बार की संख्या दो है और उनके वर्गमूल में अंकों की संख्या दो है। क्या आप चौदह हज़ार चार सौ के वर्गमूल में अंकों की संख्या बता सकते हैं? बार लगाने पर हम चौदह हज़ार चार सौ में एक के ऊपर एक बार, चवालीस के ऊपर एक बार और दो शून्यों के ऊपर एक बार प्राप्त करते हैं। यद्यपि यहाँ पर बार की संख्या तीन है, अतः वर्गमूल तीन अंक होगा। प्रयास कीजिए, निम्नलिखित संख्याओं के वर्गमूल में अंकों की संख्या को गणना के बिना ज्ञात कीजिए। एक, पच्चीस हज़ार छह सौ, दो, दस करोड़, तीन, छत्तीस हज़ार आठ सौ चौंसठ। उदाहरण नौ, वर्गमूल ज्ञात कीजिए। एक, सात सौ उनतीस, दो, एक हज़ार दो सौ छियानवे। हल एक, सात सौ उनतीस में सात के ऊपर एक बार लगाई और उनतीस के ऊपर दूसरी। सात को दो से भाग करने पर हमने उससे चार घटाया और ऊपर दो लिखा। इसके बाद हमें नीचे तीन सौ उनतीस मिला, जिसके बाईं ओर हमने सैंतालीस लिखा। तीन सौ उनतीस से तीन सौ उनतीस घटाया तो शून्य मिला। ऊपर दो के साथ सात लिखा तो सत्ताईस मिला। इसलिए सात सौ उनतीस का वर्गमूल बराबर है सत्ताईस। दो, बारह सौ छियानवे में हमने बारह और छियानवे के ऊपर एक एक बार लगाई। बारह को जब हमने तीन से भाग किया तो उससे नौ घटाया और ऊपर तीन लिखा। इसके बाद हमें तीन सौ छियानवे मिला, जिसके बाईं ओर हमने छियासठ लिखा और तीन सौ छियानवे से तीन सौ छियानवे घटा दिया तो शून्य मिला। ऊपर तीन के साथ छह लिखा तो संख्या छत्तीस मिली। इसलिए बारह सौ छियानवे का वर्गमूल बराबर है छत्तीस।
उदाहरण 10 वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 5607 में से घटाने पर वह पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। इस पूर्ण वर्ग संख्या का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए। हल, आइए दीर्घ विभाजन विधि से 5607 का वर्गमूल ज्ञात करने का प्रयास करें। हमें 131 शेष फल प्राप्त होता है। यह दर्शाता है कि चौहत्तर वर्ग 5607 से 131 कम है। 5607 में हमने छप्पन पर एक बार लगाई और शून्य सात पर दूसरी। छप्पन को सात से विभाजित करने पर हमें उनचास मिला। उनचास को छप्पन से घटाकर हमें सात मिला और नई संख्या 707 मिल गई। हमने ऊपर भी सात लिख दिया। इसके बाद हमने 707 के बाईं ओर 144 लिखा। 707 में से 576 को घटाया तो शेष फल 131 मिला। ऊपर सात के साथ हमने चार को लिखा तो नई संख्या चौहत्तर मिली। पृष्ठ संख्या 113 अर्थात यदि हम किसी संख्या में से उसका शेष फल घटा देते हैं तो हमें एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होती है। अतः वांछित पूर्ण वर्ग संख्या है 5607 घटा 131 बराबर है 5476 और 5476 का वर्गमूल बराबर है चौहत्तर। उदाहरण 11 चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या बताइए जो पूर्ण वर्ग हो। हल, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या बराबर है 9999। हम दीर्घ विभाजन विधि द्वारा 9999 का वर्गमूल ज्ञात करते हैं, जिसका शेष फल एक सौ अट्ठानवे है। यह दर्शाता है निन्यानवे वर्ग 9999 से एक सौ अट्ठानवे कम है। दाईं ओर एक सारणी बनी है। खड़ी रेखा के दाईं ओर 9999 लिखा है। पहले निन्यानवे के ऊपर एक बार है, दूसरे निन्यानवे के ऊपर दूसरा बार है। खड़ी रेखा के बाईं ओर नौ संख्या लिखी है।
निन्यानवे को नौ से भाग करने पर हमें इक्यासी मिलता है और ऊपर हम नौ लिख देते हैं। निन्यानवे से इक्यासी घटाने के बाद हमें अट्ठारह मिलता है और नई संख्या एक हज़ार आठ सौ निन्यानवे मिलती है। एक हज़ार आठ सौ निन्यानवे के बाईं ओर हम लिखते हैं एक सौ नवासी और अठारह सौ निन्यानवे से सत्रह सौ एक घटा देते हैं। शेषफल एक सौ अट्ठानवे मिलता है और ऊपर संख्या निन्यानवे मिलती है। इसका अर्थ है कि यदि हम किसी संख्या में से शेषफल घटाते हैं तो हमें एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होती है। अतः वांछित पूर्ण वर्ग संख्या है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे घटा एक सौ अट्ठानवे बराबर है नौ हज़ार आठ सौ एक और नौ हज़ार आठ सौ एक का वर्गमूल बराबर है निन्यानवे। उदाहरण बारह, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए, जिसे तेरह सौ में जोड़ने पर एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो। उस पूर्ण वर्ग संख्या का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए। हल, दीर्घ विभाजन विधि से तेरह सौ का वर्गमूल ज्ञात करते हैं। यहाँ पर शेषफल चार है। यह दर्शाता है कि 36 वर्ग 1300 से छोटा है। अगली पूर्ण वर्ग संख्या सैंतीस वर्ग बराबर है एक हजार तीन सौ उनहत्तर। अतः अभीष्ट संख्या बराबर है सैंतीस वर्ग घटा एक हजार तीन सौ बराबर है एक हजार तीन सौ उनहत्तर घटा एक हजार तीन सौ बराबर है उनहत्तर। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इसमें संख्या तेरह सौ लिखी है, तेरह के ऊपर एक बार है और दो शून्यों के ऊपर दूसरा बार। खड़ी रेखा के बाईं ओर संख्या तीन लिखी है। तेरह से नौ घटाने पर हमें चार मिलता है और नई संख्या चार सौ। चार सौ के बाईं ओर संख्या छियासठ लिखी है। चार सौ से तीन सौ छियानवे घटाने पर शेषफल चार मिलता है और ऊपर संख्या छत्तीस मिलती है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो।
तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.